नमस्कार दोस्तों स्वागताब का जोदपूर रेल्बी यूट्यूब चैनल पर तदोस्तों मैं आज आप सब्यों के लिख Pretтории लेकराईंग एक दम लेटेस्ट और धमाकेदान अपडेट जोदपूर जोदपूर रूट से रिलेटड जैपूर जोदपूर रूट पर इलेक्टरिक इंजन से ट्रेनों का संचालन शुरू होने वाला है और कल से यानि की 2 अक्टूमबर गांधी जानती के दिन जैपूर से जोदपूर के बीच पहली बार इलेक्टरिक ट्रेन दोड़ेगी अभी 5 दिन पहले मैंने पोल डाला था कि किन ट्रेनों को जैपूर जोदपूर रूट पर सबसे पहले इलोको मिलेगा तो सबसे जादा लगबग 290 वोट्स मिलेते मरुदर एक्सप्रेस को और बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है वराणसी जोदपूर मरुदर एक्सप्रेस जैपूर जोदपूर रूट पर पहली बार इलेक्टरिक लोको से संचालित होने वाली ट्रेन बनेगी मरुदर एक्सप्रेस जोकी आज यानि की 1 अक्तूबर को जो वराणसी सिटी से रवाना होगी वह कल यानि की 2 अक्टूमबर को जैपूर में बिना ट्रेक्शन जेंज के जोदपूर तक इलोकों से आएगी और वापसी में 3 अक्टूबर से जोदपूर से यह इलोकों से संचालित की जाएगी पहली बार इसी कड़ी में दूसरी ट्रेने हावडा जोदपूर सुपर पास्ट जो की आज यानि की 1 अक्टूबर को हावडा से रवाना होगी और पड़सो यानि कि 3 तारीक को जोदपूर ईलोकों के साथ महुचेगी और वापसी में जोदपूर से 3 अक्टूमबर को पहली बार ईलोकों से संचालित की जाएगी इसी के साथ में जो हावडा विकानेर एक्सप्रेस यह वो पहली बार 3 तारीक को हावडा से और पांच तारीक को विकानेर से ई-लोकों के साथ संचालित होगी तो दोस्तो मरुदर एक्सप्रेस का कल और हावडा जोदपूर एक्सप्रेस का पड़सो ई-लोको रन का वीडियो आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगा तो हमारे साथ जुड़िये रहेगा बाकी तो आज की यह छोटी सी लेकिन इंफोर्मेटिव और इंपोर्टेंट अपडेट वीडियो यहीं तक इमीद करूँगा आपको वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर करना ना बुले चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसी लेटिस्ट अपडेट्स और इंट्रेस्टिंग ट्रेन वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद